नमस्कार, मुझे बहुत खुशी है आज आप सबके समक्ष यहाँ सबके बीच बैठ के एक शेर सबसे पहले मैं बोलना चाहूँगी। अब तो ऐसे मंजर भी आने लगे हैं, गाते गाते लोग चिल्लाने लगे हैं। अब तो ऐसे मंजर भी आने लगे हैं, गाते गाते लोग चिल्लाने लगे हैं। अब तो तालाब का पानी बदल दो, कमल के फूल भी अब मुरझाने लगे हैं। तो मेरा आशय आप समझ गए होंगे। हमें बहुत ज़रूरत है एक ऐसी पार्टी की जिसमें कि कोई भ्रष्टाचार ना हो, जिसकी नीतियों से हम जो है आइडेंटिफाई कर सकें। और मैं विश्वविद्यालय में हूँ, मुझे लगता है सभी के लिए, हमारी महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए और हमारे स्टूडेंट्स के लिए और सभी चीज़ों के लिए हमारी ये पार्टी ही सही है। और हमें यूपी में भी इनको जो है बलवान बनाना है, इनको शक्ति देनी है। और मैं चाहूँगी आप लोग थोड़ा ज़ोर ज़ोर से ताली बजाएं, अब जोश की कुछ कमी दिखाई दे रही है। हाँ हाँ, थोड़ी जोश की कमी दिखाई दे रही है, थोड़ा सा सबको जो है वो करें। बहुत मैं शुक्रगुजार हूँ संजय सिंह जी की और सबकी, बाकी सब आम आदमी पार्टी की, जिन्होंने मुझे इस लायक समझा। मैं बहुत भाग्यशाली हूँ कि आप सब लोगों ने मुझे इस लायक समझा। और बस मैं ये कहना चाहूँगी कि बहुत बहुत धन्यवाद और आप सबकी मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। और हाँ, करता करता ध्वनि से स्वागत करते रहिए, नहीं तो मैं कहूँगी कि मेरी गज़ल अंधेरे में जाके कहीं रोलेगी।
तो हमारे बीच में श्रीनिवास शर्मा जी भी आज पार्टी ज्वाइन किए हैं और मैं कुछ और विषय पे आप लोगों से चर्चा करना चाहूंगा। कल एक पत्रकार वार्ता में टीवी चैनल के इंटरव्यू में योगी आदित्यनाथ जी से जब यह सवाल पूछा गया कि भाई आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ना चाहती है यूपी में, तो वो एक प्रकार से बौखला के और जवाब देने लगे कि ठीक है, बहुत सारी पार्टियां आती हैं, चुनाव लड़े और कोरोना में इन्होंने क्या किया वो किया। तो पहली बात तो मैं बताना चाहता हूं कि कोरोना का जो दिल्ली का केजरीवाल जी का मॉडल है कोरोना से लड़ने का, उसकी प्रशंसा अमेरिका तक में हुई। और प्लाज्मा थेरेपी की जो विधि केजरीवाल जी ने अपनाई जिससे लोगों की जान बचाई, उसको अमेरिका दुनिया के तमाम देशों ने अडॉप्ट किया। और हम उस खतरे के बीच में कोरोना से लड़ रहे थे जहां पर सबसे ज्यादा हवाई जहाज दिल्ली में आए और सबसे ज्यादा कोरोना से ग्रसित मरीज विदेशों से दिल्ली पहुंचे। हम ऐसी परिस्थितियों में कोरोना से लड़कर निकलकर दिल्ली को बचाकर केजरीवाल जी लेके आए। और आपने क्या किया? आप भूतों की जांच कर रहे थे उत्तर प्रदेश में, यानी जो इंसान मौजूद नहीं है उसकी रिपोर्ट निगेटिव आ गई यूपी के अंदर।
आपदा में अवसर तलाशा आपके अधिकारियों ने, आपके कर्मचारियों ने। और आपको याद होगा कि कोरोना किट में एक बहुत बड़ा घोटाला हुआ था और उसमें आठ सौ रुपए का ऑक्सीमीटर पांच हजार रुपए में खरीदा गया, सोलह सौ का थर्मोमीटर तेरह हजार में खरीदा गया। तो जो सरकार कोरोना के दौरान घोटाले करती है, उस पर एक एस I T भी बनी थी, उसकी रिपोर्ट का क्या हुआ आज तक पता नहीं। वो दिल्ली के केजरीवाल सरकार की आलोचना कर रही है। अरे भाई, जब आप भूतों की जांच करेंगे, फर्जी रिपोर्ट निगेटिव बना देंगे, तो कैसे पता चलेगा कि किसको पॉजिटिव हुआ, किसको निगेटिव हुआ, किसको कि, किसकी कोरोना के कारण मौत हुई या नहीं हुई, कैसे आपको पता चलेगा? तो मेरा यह कहना है कि जो समस्याएं हैं उस पर पर्दा डालने से काम नहीं चलेगा। लोग अब इस सरकार की असलियत को पहचान चुके हैं और आए दिन सरकार के जो क्रियाकलाप है वो जनता के बीच में आज चर्चा का विषय बने हैं, उस पर आपको जवाब देना पड़ेगा। जब से केजरीवाल जी ने चुनाव का ऐलान किया है, उत्तर प्रदेश की राजनीति में शिक्षा की बात होने लगी, स्कूल की बात होने लगी, बिजली की बात होने लगी, पानी की बात होने लगी, अस्पताल की बात होने लगी, स्वास्थ्य की बात होने लगी। और मैं समझता हूं कि ये उत्तर प्रदेश की जनता के लिए एक शुभ संकेत है कि यहां पर अब मुद्दों की राजनीति होगी, अब जाति और धर्म की राजनीति नहीं होगी। मुद्दों पे हमें काम करना पड़ेगा। तो मुझे एक बात यह भी शेयर करनी थी आप लोगों के साथ। Thank you.
एक एक सवाल एक सवाल मेरा ये अब एक, एक नई प्रथा चालू हो गई है नजरबंद करने की।
हाँ हाँ,
जिस जो नेता विपक्ष का आवाज उठाता है उसको नजरबंद कर दिया जाता है, इस पर क्या प्रतिक्रिया है आपकी?
देखिए, ये नजरबंद की प्रथा नई प्रथा नहीं है। ये नजरबंद की प्रथा उन्नीस सौ पचहत्तर में भी आई थी और फिर सतहत्तर में क्या हुआ आप लोग भी जानते हैं। आपातकाल जब लगा था इस देश के अंदर, उस वक्त भी लोगों को नजरबंद किया जाता था, जेल में डाला जाता था, फर्जी मुकदमे लिखे जाते थे। तो आदित्यनाथ जी के राज में जो आपातकाल लगा हुआ है, उसके दौरान आपको आए दिन ऐसी घटनाएं सुनने को मिलती हैं। किसी को नजरबंद कर दिया, किसी को जेल में डाल दिया, किसी को गिरफ्तार कर दिया। ये तानाशाही का तानाशाही का शासन हो सकता है, लोकतंत्र का शासन ये नहीं होता। लोकतंत्र संवाद से चलता है, लाठियों से नहीं चलता। और दुर्भाग्य से आदित्यनाथ जी लाठी से लोकतंत्र चलाना चाहते हैं।